हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? हमारे चैनल में आपका स्वागत है। तो मित्रों, आज हम बात करेंगे पितृपक्ष में। मित्रों, हमारे हिंदू धर्म में पितृपक्ष को काफी महत्ता दी गई है। इन दिनों में वे अपने पितरों की मुक्ति और उन्हें ऊर्जा देने के लिए विधि विधान से श्राद्ध कर्म करते हैं। इस दौरान पितरों की आत्मा की शांति के लिए पूजा पाठ भी किया जाता है। साथ ही ब्राह्मणों को भोजन कराया जाता है, गरीबों को दान दिया जाता है। तो मित्रों, आज हम बात करेंगे कि पितृपक्ष में खाने का बड़ा महत्व माना गया है। पितृपक्ष में हमें क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। आज हम बात करेंगे कि श्राद्ध पक्ष में कुछ ऐसी चीजें हैं जिनका सेवन हमें नहीं करना चाहिए। मित्रों, पितृपक्ष में खाने को बड़ा महत्व दिया गया है। धर्म शास्त्रों के अनुसार श्राद्ध पक्ष में कुछ ऐसी चीजें हैं जिसके सेवन को नहीं करना चाहिए। उनके सेवन से हमारे पितृ हमसे नाराज हो जाते हैं और उनका आशीर्वाद हमसे दूर हो जाता है। मित्रों, आपको ख्याल रखना है कि कभी भी बासी भोजन बासी भोजन नहीं करना चाहिए। पितृपक्ष में बासी भोजन करना मना किया गया है। हमारे शास्त्रों में इसको बंद किया गया है। वैसे तो स्वास्थ्य की दृष्टि से कभी भी बासी भोजन नहीं करना चाहिए, यह हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। लेकिन पितृपक्ष में बासी भोजन खाना और दूसरों को खिलाना काफी अशुभ माना गया है। इन दिनों में ऐसे खाने से दूर ही रहना चाहिए, जिससे हमारे पितृ हमसे हमेशा प्रसन्न रहते हैं। मित्रों, तो आपको यह भी ख्याल रखना है कि चना और चने से बनी हुई किसी भी वस्तु को सेवन नहीं करना चाहिए। श्राद्ध पक्ष में चना और चने से बने अन्य चीज के सेवन करने को मना किया गया है। इसलिए पितृपक्ष में चना या चने के सत्तू का सेवन नहीं करना चाहिए, ना नहीं किसी को यह वस्तु देनी चाहिए। इससे आपके पितृ रुष्ट हो जाते हैं। मित्रों, आपको पितृपक्ष में मूली, लौकी, खीरा और इनके साग को नहीं खाना चाहिए। पितृपक्ष में मूली, लौकी, खीरा और सरसों का साग न खाया जाए और ना किसी को खिलाया जाए। श्राद्ध पक्ष में इन चीज़ों को खाना और खिलाना दोनों ही प्रतिबंध है। इससे आपके पितृ नाराज हो जाते हैं, देवता आपसे रुष्ट हो जाते हैं। मित्रों, आपको पितृपक्ष में काले नमक का भी सेवन नहीं करना चाहिए। मित्रों, काले नमक के सेवन पर पूरी तरह से प्रतिबंध है। इस दौरान खाने के दौरान काले नमक का कभी भी प्रयोग नहीं करना चाहिए। पितृपक्ष में इसके सेवन से आपको काफी नुकसान हो सकते हैं, आपके धन में भी हानि हो सकती है। मित्रों, तो आपको पितृपक्ष में इस बात का भी ख्याल रखना है कि आपको कभी भी मसूर की दाल, मित्रों आपको मसूर की दाल का बिल्कुल भी प्रयोग नहीं करना चाहिए। पितृपक्ष में मूंग और उड़द की दाल का इस्तेमाल करें। इसके इसके इस्तेमाल को काफ़ी शुभ माना गया है। इसके साथ ही आपको मसूर की दाल का प्रयोग कर, बिल्कुल नहीं करना चाहिए। श्राद्ध पक्ष में मसूर की दाल ना तो खानी चाहिए, ना ही किसी को खिलानी चाहिए, ना ही इसका दान करना चाहिए। इससे आपके पितृ आपसे नाराज़ हो जाते हैं और आपके धन में कमी होती है। मित्रों, ये थी हमारी श्राद्ध से जुड़ी कुछ जानकारी कि पितृ श्राद्ध में क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।